So hello guys, welcome back to the new video session. Finally दोस्तों इंतजार खत्म हो चुका है और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से मोटर वाहन सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के ऊपर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आज चौबीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि मोटर वाहन एसआई की भर्ती का है। इसके बारे में मैंने आपको कुछ दिन पहले अपडेट दी थी, मैंने आपको बताया था कि ये भर्ती जल्द आने वाली है, जल्दी इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। ठीक वैसा ही हुआ, आज चौबीस ग्यारह को इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। इसमें टोटल दोस्तों एक सौ सत्तानवे पोस्ट रहने वाली है। गैर अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो एक सौ अड़सठ पोस्ट है और अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो कुल उनतीस पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको इस भर्ती के बारे में डिटेल से बताने वाला हूं, कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, एज लिमिट क्या रखी गई है, किस प्रकार से इसमें सिलेक्शन होने वाला है, डिटेल से आपको मैं सभी बातें बताऊंगा। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए जो नोटिफिकेशन है छह दो हज़ार इक्कीस मोटर वाहन उप निरीक्षक के नाम से जारी किया गया है। ये इसमें पद रहने वाला है। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है तो S S O I D के माध्यम से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। कब से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, कब तक चलने वाले हैं, सभी बातें हम डिटेल से इस वीडियो में समझने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए परीक्षा शुल्क के बारे में बता रखा है। परीक्षा शुल्क की बात करें तो इसमें सामान्य वर्ग, क्रीमीलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के लिए चार सौ पचास रुपए शुल्क है। इसके बाद नॉन क्रीमीलेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए तीन सौ पचास रुपए है। इसके बाद एस सी एस टी की बात करें तो दो सौ पचास रुपए शुल्क है। इसके बाद में हम बात करें जिनकी आय ढाई लाख रुपए से कम है उनके लिए दो सौ पचास रुपए इसमें आवेदन शुल्क रखा गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रवेश पत्र बाद में जारी कर दिए जाएंगे, वेबसाइट पर आपको इसकी सूचना दे दी जाएगी। पदों का वर्गीकरण आपको दिया गया है। सामान्य श्रेणी की बात करें तो इसमें सामान्य के इकसठ पद है, महिला के सोलह पद है, विधवा महिला के छह पद है और परित्यक्ता की एक पोस्ट है। अनुसूचित जाति की बात करें तो कुल सोलह पद सामान्य वर्ग में है, सामान्य महिला वर्ग में चार पद है, विधवा वर्ग में एक पद है। अनुसूचित जनजाति की बात करें तो सामान्य वर्ग के दस पद है, सामान्य महिला वर्ग के दो पद है, विधवा के और परित्यक्ता के पद नहीं है। अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो सामान्य के बीस पद है, सामान्य महिला के पांच पद है, विधवा के दो पद है। इसके बाद अति पिछड़ा वर्ग की बात करें तो सामान्य के सात पद है, सामान्य महिला का एक पद है, विधवा परित्यक्ता का नहीं है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की बात करें तो सामान्य बारह पद है, सामान्य महिला के तीन पद है और विधवा का एक पद है। तो इस प्रकार से पदों का वर्गीकरण किया गया है कैटेगरी अनुसार। इसके बाद में आगे हम बात करें तो क्षितिज आरक्षण रहेगा, जो स्पोर्ट पर्सन है और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए यहाँ पर पद रखे गए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर हम बात करें भूतपूर्व सैनिकों के बारे में, उत्कृष्ट खिलाड़ियों के बारे में बताया गया है। इसके बाद आ जाते हैं वेतनमान पर। तो यहाँ देखिए पे मैट्रिक लेवल टेन आपका रहने वाला है। मोटर वाहन उप निरीक्षक की भर्ती है, यानी ये एस आई की भर्ती है, तो आपको अच्छी भली इसमें सैलरी देखने को मिल जाती है। पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता की हम बात करें तो कम से कम दसवीं पास होना जरूरी है। इसके बाद में आपके पास तीन वर्षीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा या भारत सरकार या राज्य सरकार द्वारा घोषित समकक्ष योग्यता है तो आप आवेदन कर सकते हैं। एक प्रतिष्ठित ऑटोमोबाइल कार्यशाला में पेट्रोल और डीजल इंजन के हल्के मोटर वाहन, भारी माल वाहन, यात्री वाहनों की मरम्मत करने का आपके साथ आपके पास में एक साल का अनुभव। इसके बाद में मोटरसाइकिल, भारी माल वाहनों और यात्री वाहनों को चलाने का अनुभव आपके पास में, परिवहन यान श्रेणी का आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है, ये अनिवार्य रखा गया है। और इसके बाद में यहाँ पर बताया गया है देवनागरी लिपि में हिंदी और व्यवहारिक ज्ञान और राजस्थान की कला संस्कृति का ज्ञान आपके पास में होना जरूरी है। तो ये इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी योग्यता रखी गई है। इसके बाद में यहाँ पर एक आवश्यक नोट भी दिया गया है। आवश्यक नोट की बात करें तो यहाँ पर लिखा, परंतु ऐसा व्यक्ति जो सीधी भर्ती हेतु नियमों या अनुसूचियों में यथा उल्लेखित पद के लिए अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता वाले ऐसे पाठ्यक्रम के अंतिम वर्ष की परीक्षा में उपस्थित हो चुका हो, उपस्थित हो रहा हो, उस पद के लिए आवेदन करने का पात्र होगा। यानी जो अभी एपीरिंग है, जो फाइनल ईयर में, वो भी आवेदन कर सकते हैं। जहां चयन लिखित परीक्षा, साक्षात्कार दोनों प्रक्रमों के माध्यम से किया जाएगा। आपके पास में साक्षात्कार तक संपूर्ण योग्यता पूरी होना आवश्यक है। इसके बाद में आगे बात करें तो शारीरिक उपयुक्तता के बारे में बताया गया है। फिजिकल फिटनेस में जो हाइट रखी गई है पुरुष वर्ग के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर है, सीना इक्यासी सेंटीमीटर से छियासी सेंटीमीटर रखा गया है। यहाँ पर लिखा है मोटर वाहन उपनिरीक्षक के पदों पर सीधी भर्ती के मामले में प्रत्येक उम्मीदवार को शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। प्रत्येक पुरुष उम्मीदवार की ऊंचाई और सीने की परिधि आपको बता रखी है। महिला उम्मीदवार की ऊंचाई की बात करें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर रखी गई है। वजन कम से कम सैंतालीस पॉइंट पांच किलोग्राम होना आवश्यक है। कुछ जातियों को यहाँ पर पांच सेंटीमीटर की छूट भी दी जाती है, इसके बारे में आपको पता है। स्वास्थ्य और चरित्र के बारे में डिटेल से यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो राष्ट्रीयता के बारे में बताया गया, भारत का कोई भी नागरिक इसके लिए आवेदन कर सकता है। जो क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी का वो पूरा होना जरूरी है।
आयु की बात करें तो मोटर वाहन उपनिरीक्षक की आयु एक जनवरी दो हज़ार बाईस को कम से कम अठारह वर्ष पूरी होना चाहिए। चालीस वर्ष से अधिक उसकी उम्र नहीं होनी चाहिए। मोटर वाहन उपनिरीक्षक के बारे में बताया गया है कि इसका आयोजन वर्ष दो हज़ार तेरह के बाद नहीं होने के कारण समस्त आवेदकों को आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट भी दी जा रही है, यानी तीन वर्ष की छूट सभी को है, सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को भी तीन वर्ष की छूट इसमें दी गई है। इसके बाद में आगे हम बात करते हैं तो इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। परीक्षा शुल्क जमा कराने की तिथि जो है दो बारह दो हज़ार इक्कीस से ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे। ध्यान रखिएगा दो बारह दो हज़ार इक्कीस से, जो कि चलने वाले हैं इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक। तो दो बारह से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। परीक्षा का माह और दिनांक की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्लियर मेंशन किया गया है। मोटर वाहन उपनिरीक्षक के पदों की भर्ती परीक्षा बोर्ड द्वारा दिनांक बारह दो दो हजार बाईस एवं तेरह दो दो हजार बाईस को आवंटित परीक्षा केंद्रों पर करवाई जानी संभावित है। तो आपकी परीक्षा फरवरी माह में बारह फरवरी और तेरह फरवरी को करवाई जानी है। तो ये भी क्लियरली मेंशन किया गया, इसके बारे में प्रेस विज्ञप्ति द्वारा और आपको सूचित कर दिया जाएगा। इसके बाद में आगे हम देखते हैं और सिलेबस के बारे में क्या दिया हुआ है, किस तरह से इस बार इसमें सिलेक्शन होने वाला है। तो आगे यहाँ पर देखते हैं श्रुति लेख के संबंध में बताया गया है। यहाँ पर परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम के बारे में बताया गया है। मोटर वाहन उपनिरीक्षक के पदों पर परीक्षा जो होनी है इसमें प्रश्न पत्र वन रहेगा, इसमें सामान्य ज्ञान और दैनिक विज्ञान पूछा जाएगा। ये सौ अंकों का रहेगा और दो घंटे का इसमें समय आपको दिया जाएगा। प्रश्न पत्र सेकंड में भाषा परीक्षा होगी जिसमें हिंदी इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि एम सी क्यू टाइप होंगे, यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, और ये भी सौ अंकों का है, ये भी दो घंटे का होने वाला है। इसके बाद प्रश्न पत्र जो थर्ड है उसमें ऑटोमोबाइल और यांत्रिक अभियांत्रिकी से संबंधित दो सौ अंकों के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और ये तीन घंटे का पेपर आपका होने वाला है। नंबर ऑफ क्वेश्चन यहां पर नहीं बताए गए हैं, लेकिन दो घंटे के हिसाब से अगर हम बात करें तो कम से कम हर सेक्शन में एक सौ बीस सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद में यहां बताया प्रश्न पत्रों का स्तर सेकेंडरी पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के समकक्ष होने वाला है। परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम और विस्तार ऐसा होगा जो बोर्ड द्वारा समय समय पर विहित किया जाए। अभ्यर्थियों को नियत समय के भीतर भीतर ऐसी रीति से बोर्ड उचित समझे और सूचित किया जाएगा। मतलब इसके बारे में आपको और जानकारी दी जाएगी, यानी पाठ्यक्रम के बारे में आपको और डिटेल से बता दिया जाएगा। इसके लिए आपको वेबसाइट पर विजिट करना है। विस्तृत पाठ्यक्रम जैसे ही आएगा मैं आपको सबसे पहले इसके बारे में अपडेट दूंगा। तो जो लोग नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपको नया नोटिफिकेशन जब मिलेगा उसमें डिटेल से बताया जाएगा कि किस तरह से इसमें सिलेक्शन होगा, कौन कौन से स्टेज होंगे। रिटन एग्जाम के बारे में बेसिकली आपको यहाँ जानकारी मिल जाती है कि तीन आपके प्रश्न पत्र होंगे, छह घंटे का आपको समय दिया जाएगा। आपका एग्जाम बारह और तेरह फरवरी को होना है और यहाँ पर सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान, भाषा हिंदी और अंग्रेजी, ऑटोमोबाइल और यांत्रिक अभियांत्रिकी के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। सॉरी, यहाँ पर सात घंटे का आपका पेपर होने वाला है। पहला और दूसरा पेपर दो दो घंटे का होगा और तीसरा पेपर आपका तीन घंटे का होगा। और दूसरे पेपर के अंदर संभावना है कि आपसे एक सौ अस्सी सवाल कुल मिलाकर पूछे जाए, क्योंकि इसमें कम से कम तीन घंटे का आपको समय दिया जा रहा है। तो इस तरह से इसमें सिलेक्शन होने वाला है। फिजिकल के बारे में आगे देखते हैं, इसमें बताया हुआ है तो फिजिकल के बारे में नहीं बताया गया है, फिजिकल मेजरमेंट के बारे में आपको डिटेल से इसके बारे में बताया गया है। ठीक है, अब आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, लेकिन जो लोग नए हैं वो जरूर चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपको हर तरह की जानकारी मिलती रहे। कोई सवाल है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। एक हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहां से आप ज्वाइन कर लेना, वहां भी आपको अपडेट्स मिलती रहेगी। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी आपका व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम ग्रुप है उसमें शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इस रिक्रूटमेंट के बारे में पता चल सके। Thanks for watching. मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।